दोस्तो आज के इस वीडियो मा आपको बताने वालो कि आप स्विगी आप्लिकेशन से आप जो है ओनलाइन फूड ओडर कैसे कर सकते हो जीगा दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हों कि Swiggy application की मदद से घर बैटे online जो है गर्मा गर्म फूड हम जो है खाना कैसे order कर सकते हैं तो अगर आप भी जानना चाहते हों तो इस विडियो को पूरा देखना बिल्कुल भी skip मत करना तो सबसे पहले आपको play store से Swiggy application को डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने की बाद simply आपको Swiggy application को open कर लेना और इस application को open करने की बाद यहाँ पर सबसे पहले तो इस application में आपको अपनी ID बनानी होगी अगर आपको सबसे पहले जैसे आप इस application को open करोगे इसके बाद आपको sign up option पर क्लिक करने के बाद अपना mobile number और email ID डलने के बाद आपको OTP डलना है इसके बाद आपकी जो है इस application पर ID create हो जाएगी और अपनी जो है ID बनाने के बाद आपके सामने इस application का कुछ इस तरीके से interface आजागे इस application में आपको रहेंगे वो सभी restaurant आपको मिल जाएंगे और आप जिस भी food को order करना चाहते हो आपका जो भी favorite dish है उसको यहाँ से आप order कर सकती हो तो यहाँ पर आपको बहुत सारे अलग-लग food देखनी को मिल जाती है तो यहाँ पर मैं किसी एक item को यहाँ पर जो है इडली यहाँ पर order कर लेता हूँ तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया और इसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेच आजागे जो भी आप जो है अपना food select करोगे इसके बाद आपको जो अपनी nearest जो भी restaurant रहेंगी वो देखनी को मिल जाएंगी तो यहाँ पर आपकी जो भी अच्छी restaurant है आप उस restaurant को select कर सकते हो जैसे मैं आपर शिव शक्ती वेकर्स यहाँ पर इससे select कर लेता हूँ और इसको select करने की बाद यहाँ पर आपको जो है अई understood पर click करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने जो है order की सारी detail मिल जाएगी तो यहाँ पर आप देखस तो मैंने जो है idli यापर select करी दी तो यहाँ पर idli यहाँ पर और इसके साथ साथ बहुत सारी अलग अलग plates भी आपको देखनी को मिल जा दिये तो फिलाल मैं idli यहाँ पर order करना चाहता हूँ यहाँ पर आप देखस तो आप कितनी यहाँ पर प्लेट order करना चाहता हूँ यहाँ पर आप select कर सकते हैं यहाँ पर मैं add option पर click करता हूँ यहाँ पर आप देखस तो price भी show हो रही है यहाँ से आप quantity select कर सकते हो इसके लाव यहाँ पर जो भी discount रहेगा automatically discount भी यहाँ पर जो है add हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने जो है दो quantity यहाँ पर select कर लिए इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे की और आना और यहाँ पर आपको simply अपने जो है सारी bill की detail मिल जाएगी यहाँ पर आपको bill की सारी detail शो हो जाएगी इसके बाद यहाँ पर आपको add address to proceed पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपकी location automatically यहाँ पर detect हो जाएगी और यहाँ पर आप जो है अपनी location लाने की बाद simply आपको confirm location पर क्लिक करना change location पर क्लिक करके यहाँ से आप manually भी अपनी location डाल सकते हूँ और इसके बाद यहाँ पर आपको confirm location पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी जो भी location रहेगी तो यहाँ पर आप जो है डोंबर यहा पर डाल सकती हो तो फिलाल में जो होम सेलक्ट कर लेता है उसके बाद सेव एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक कना है और इस पर क्लिक कने की बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड टू पेपर क्लिक कना है इस पर क्लिक कने की बाद यहाँ पर आपको कैंसल पॉलिश हो जाती है तो यहाँ पर आपको प्रोसेड़ विद ऊडर पर आपको क्लिक करनी को है और को क्लिक करने की बाद यहां से आप ऑन लाइन पेमेंट कर सकते हों अपर यहां पर आपको पेमेंट का भीुर्ट घविंड खर sacrificed यहाँ पर जो पर डिलेवरी अवैलेबल नहीं है अगर आपके ओर्डर में टिलेवरी अवैलेबल रहता है तो यहाँ से आप प्रोड कर सकते हो इसके बाद आपको प्रोडर नहीं करना चाते हो प्रोड करने के बाद आपका जो है आपका अपका प्रोडर कंफर्म हो जाएगा तो इस तरीके से आप जो है स्विगी अप्लिकेशन पर आप जो है ओनलाइन घर बैटे फूड और कर सकती हो तो गाईस कैसा लगा यह वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं तो गर आप कोई वीडियो चल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें शियर करें और भी तक आपने मारी चाणों कि आपके पास कॉल आ जाएका और इसके बाद आप कॉल पर उन्हें अपनी डिटेल बता सकते हो और जैसे आपका जो ओर्डर कंत्पर मुगा डारेक्ली वह आपको कॉल कर लेगा तो इस तरीके से आप जो है स्विगी पर अपना ओर्डर कर सकते हो